तो नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं हाउस डॉक्टर स्टूडियोज चैनल को मैं हूँ आपका अपना अर्किटेक्ट मंदीप चौधरी तो दोस्तों आज का जो यह हाउस है यह 40 भाई 35 फिट का है और इस हाउस को हमने residential plus renting purpose के इसाब से हमने हमने इस हाउस को design किया है और दोस्तों जो इस हाऊस की details हैं और जो इस हाउस को download links है इस plan के according इस plan के बारे में sorry उनके link आपको नीचे video के description में देखने को मिल जाएंगे आप उनको वहां से अराम से डाउनलोड कर सकते हैं एक छोटा सा अमाउंट पे करके तो आए दोस्तों बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं और क्या तो आए दोस्तों आपने इसका फ्रंट टेलिवेशन तो देख लिया होगा इसके बाद हम इसके इंडिरियर्स की बात करते हैं तो आगे चलते हुए आप सामने देख सकते हैं आपको यहाँ पर हाउस का पार्किंग एरिया देखने को मिल जाता है इसका साइज आपका 10 feet by 21 feet और 6 inch का रहेगा और दोस्तों इसी के साथ अगर आप हाउस के फ्रंट में देखेंगे तो आपको यहाँ पर 4 feet wide open space देखने को मिल जाएगा तो इसके बाद दोस्तों हम एंटर करते हैं हाउस के living area की तरफ आप living area देख सकते हैं इस living area का size आपका 14 feet by 10 feet का है आप इसको extend भी कर सकते हैं अगर आप इसको हाउस की dining area की तरफ अगर आप इसको और ज़्यादा बढ़ाना चाहें तो आप इसको बढ़ा सकते हैं बाकी आप इसका overall view आप यहाँ पर देख सकते हैं और दोस्तों जो इसकी एक ओर entry आपको house के parking area से भी यहाँ पर देखने को मिल जाएगी वैसे आपकी main entry तो सामने की तरफ ही रहेगी तो आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर एक house का जो dining hall देखने को मिल जाता है इसका size आपका 14 fit by 12 fit और 9 inch का रहेगा और दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर dining area में यहाँ पर आपको एक छोटा सा पूजा room हमने यहाँ पर आपको provide करवा दिया है इसके बाद आप इस house का जो kitchen area है आप उसको देख सकते हैं इसका size आपका 10 fit by 12 fit का है आपको यहाँ पर एक अच्छे size का kitchen area देखने को मिल जाता है और इसी के साथ दोस्तों आपको यहाँ पर kitchen का store देखने को मिल जाता है जिसका size आपका approach 6 by 6 fit का है आप चाहें तो अगर first bedroom की तरफ तो दोस्तों आप देख सकते हैं यह है आपके house का first bedroom इसका size 13 by 12 fit का है आपको यहाँ पर अच्छा interior देखने को मिल जाता है एक side is wardrobe आपको wardrobe की side में यहाँ पर आपको sitting के लिए आपको यहाँ पर एक city देखने को मिल जाती है दोस्तों जो यह bedroom है इसकी जो ventilation है वो OTS के थरू होगी और जो house का common toilet है उसकी ventilation भी इसी OTS के थरू होगी और दोस्तों आपको इस bedroom के साथ attached toilet भी देखने को मिल जाता है इसका size आपका 7 fit change by 6 fit का रहेगा और दोस्तों जो इस toilet की ventilation है वो हमारी duct के थरू होगी तो दोस्तों यह है हमारे house का common toilet इसका size आपका 6 fit by 6 fit और 9 inch का रहेगा तो आए इसके बाद हम house के second bedroom की बात कर लेते हैं यह है हमारे house का second bedroom इसका size आपका 13 fit by 10 fit का रहेगा आपको यहाँ पर अच्छा space देखने को मिल जाता है आपकी दोस्तों आपने यहाँ पर ground floor का overall view आपने यहाँ पर देख लिया होगा इसके बाद हम house के first floor area की तरफ चलते हैं आप stairs देख सकते हैं stairs का यहाँ पर कोई issues नहीं है आप यहाँ पर सोच रहे होंगे के stairs आपकी anti clockwise है ऐसा कोई issues नहीं होता अगर आपका house renting purpose के हिसाब से यहाँ पर design किया गया है तो तो दोस्तों आप उपर यहाँ पर first floor का area देख सकते हैं आपका exactly ground floor की तरह सेम हैं क्योंकि हम आपको यह floor नहीं दिखाएंगे क्योंकि हमारा जो उपर नीचे as it is same बना हुआ है बाकी अगर आप इसकी और ज़्यादा details देखना चाहते हैं तो आपको नीचे इसके description में मिल जाएंगी और इस plan के download links भी आपको नीचे description में मिल जाएंगे तो आइए चलिए इसके बाद हम house के terrace area की तरफ चलते हैं आप देख सकते हैं उपर भी आपको यहाँ पर मम्टी के अंदर भी अच्छा space देखने को मिल जाता है आप इसको as a storage यूज कर सकते हैं तो आपको उपर enter करते ही आपको यहाँ पर अच्छा एक ब्रामदा देखने को मिल जाता है हमने यहाँ पर अच्छी planting की है आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको swinger भी देखने को मिल जाता है और आपको यहाँ पर garden area भी यहाँ पर देखने को मिल जाएगा पकी दोस्तों जो इसके OTS और जो यह duct वगरा है आप उनको यहाँ पर देख सकते हैं और हमन किते हैं एक और अच्छी वीडियो के साथ अगली बार नमस्कार किते हैं एक और अच्छी वीडियो के साथ अगली बार नमस्कार किते हैं एक और अच्छी वीडियो के साथ अगली बार नमस्कार